बनाएंगे हम सर्दी वाला खाना, वो भी केवल सात मिनट में। और इसके लिए एक ट्रिक आपके लिए बहुत काम की है। तो सर्दी वाला और जल्दी वाला खाना तो हमारा यही होता है ना कि उड़द दाल की खिचड़ी बनाइए और मौज करिए। तो इस खिचड़ी को बनाने के लिए मैं अपने घर में हमेशा उड़द की दाल और चावल को मिक्स करके रखती हूँ। तो मैंने यहाँ पर ना डेढ़ गिलास अपनी खिचड़ी निकाल ली है और कुकर ले लिया है। तो मैं यहाँ दाल और चावल को बिल्कुल भी सोक नहीं कर रही हूँ, हैंड टू हैंड मैं उसको पानी से धोकर यूज़ करने वाली हूँ। कुकर चढ़ा दिया है, सरसों का तेल डाल देंगे। सरसों का तेल जब गर्म हो जाएगा ना, तब हम इसमें डाल देंगे अपनी लाल मिर्च सूखी वाली। इससे ना बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, मैं तो ज़रूर डालती हूँ। और एक चम्मच डाल देंगे यहाँ पर जीरा, आप आधा चम्मच भी डाल सकते हैं। थोड़े से डाल देंगे हींग। बस बहुत ही कम मसालों में बनके तैयार हो जाएगी हमारे यहाँ पर ये खिचड़ी। तो अब देखिए पानी मैं यहाँ पर ले रही हूँ डबल, यानी कि आपकी अगर डेढ़ गिलास खिचड़ी है तो आपको तीन गिलास पानी लेना है। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार और अच्छी तरीके से चला लेंगे। और अब बारी आती है हमारे चावल डालने की बारी, यानी कि दाल और चावल। तो पानी से अच्छी तरीके से धो लीजिए और कुकर में डाल दीजिए। अब देखिए आपको इसमें कुकर का जो ढक्कन है वो कब लगाना है। अब आपकी खिचड़ी में ना बहुत अच्छी तरीके से उबाल आ जाएगा, तब आपको यहाँ पर कुकर का लिड लगाना है। और हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी नहीं करना है इसका काम, मीडियम फ्लेम रखनी है और आपको लगानी है दो सीटी। तो देखिए बहुत अच्छी तरीके से उबाल भी आना शुरू हो चुका है। मैंने एक बार और अच्छी तरीके से इसे चला दिया है और कुकर का लिड लगा देंगे, मीडियम फ्लेम कर देंगे और दो सीटी हम यहाँ पर लगा लेंगे। अब देखिए इसे खाने का थोड़ा सा तरीका मैंने यहाँ पर चेंज कर दिया है, तो वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें। तो दो सीटी आ गई हैं, गैस पर से कुकर को हम उतार देंगे, तड़का पहन लेंगे, उसमें डाल देंगे सरसों का तेल। और यहाँ पर लिए मैंने तीन साबुत लाल मिर्ची, तो तीन से चार मिर्ची ले लीजिए, उसमें इस तरीके से ना नाइफ से छेद कर दीजिए, क्योंकि जब हम इन्हें भूनते ना तो ये फटना शुरू हो जाती हैं, यानी कि उछल कर बाहर आ जाती हैं। यहाँ पर आपको लाल मिर्ची भूननी है और बिल्कुल लो फ्लेम पर भूननी है ताकि ये अंदर तक बहुत ही अच्छी तरीके से सिक जाए। तो आप सोच रहे हो कि मैं लाल मिर्ची का क्या करने वाली हूँ, तो रुकिए जनाब, अभी तो इसमें जीरा डालना भी बाकी है। तो मैंने जीरा डाल दिया है और तुरंत ही मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है और इसे घुमाना शुरू कर दिया है ताकि ये हल्का हल्का सा ठंडा हो जाए, क्योंकि हमें यहाँ पर लाल मिर्ची और जीरे को ना केवल गोल्डन करना है, ब्राउन बिल्कुल भी नहीं करना है। गोल्डन गोल्डन सा हो जाए, क्रिस्पी हो जाए, तब उतना ही हमें करना है। तो देखिए कुकर की जो गैस है वो निकल चुकी है। अब अपने चावलों को बहुत ही अच्छी तरीके से चला लेंगे। तो एक ट्रिक आपके लिए यही है कि कभी भी चावलों को बीच में से ना चलाएं, छोटा सा चमचा लें और साइड में से चलाना शुरू करें। तो मैं आपको दिखा देती हूँ कि मेरे दाल और चावल बहुत ही अच्छी तरीके से गल गए। इस तरीके से बनाएंगे तो दाल और चावल बहुत ही जल्दी, यानी कि खिचड़ी आपकी बहुत जल्दी बनके तैयार हो जाएगी और बिल्कुल भी कच्ची नहीं रहेगी। क्योंकि उड़द की दाल देखिए पानी ज़्यादा लेती है, लेकिन हमने कोई सोक नहीं किया है, भिगा कर नहीं रखा है चीज़ों को, फिर भी हमारी जो खिचड़ी बहुत ही टेस्टी बनी है। अब जो तड़का हमने बना के रखा था ना सरसों के तेल का, इस तरीके से प्लेट में खिचड़ी ट्रांसफ़र कर दीजिए, यानी कि सर्व कर दीजिए और ऊपर से तड़का डाल दीजिए। तो अभी तो जाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है, मैं आपको इसका ट्रिक बताऊंगी कैसे खाएंगे ताकि और भी स्वाद लगे। तो देखिए यहाँ पर ना गाजर, मूली या फिर चुकंदर अगर आपके पास है ना तो इस खिचड़ी का स्वाद बढ़ जाता है। तो मेरे पास तो चटनी भी थी और मिक्स अचार भी था। इस तरीके से ना सर्दी में खिचड़ी बना के खाइए, बहुत स्वाद लगती है। ना देसी घी की ज़रूरत है और ना ही दही की ज़रूरत है। तो अपनी जो हमने मिर्च भून के रखी है ना उसे इस तरीके से ऊपर से डाल दीजिए, और भी तीखी लगेगी, टेस्टी लगेगी। आप बताइए, क्या आप भी उड़द की दाल की खिचड़ी इस तरीके से खाते हैं? ना तो देसी घी और ना दही, लेकिन फिर भी स्वाद में लग गए चार चांद। तो गरम-गरम खिचड़ी को इस तरीके से मिक्स करिए और खाइए, एंजॉय कीजिए। और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलती हूँ आपसे एक और।